शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि लिए सम्सक्राइब करता है है दिल के अफसारी सु गए है हो गए है दिल के अफसारी कोई दो आता फिर से कभी को जगाने कोई दो आता फिर से कभी को जगाने सु गए है दिल के अफसारी सु गए है दिल के अफसारी अफसारी बिसम ल्लाहि रह्मान रहीम अलहम्द ल्लाहि रभी आलमीन रह्मान रहीम आलिक युम दीन याकन आबदू याकन अस्ताइन एदिन सिरातल मुस्तवीम सिरातल लजीन अनामता आलेहिम वैरिलमग्दूवी आलेहिम वलत वालीन आमीन सास भी लेती है जो कठ पुते लिया उनकी भी आमे आमीन नानी नानी तुम क्यो रो रही हो? जब कुई मर जाते है रिजू के लोग रोते है ओया नानी था कोई था कोई था कोई इसे तेरी नानी बहात प्यार कर ते हो गए हो गए दिल के अपसारी सो गए हो गए दिल के अपसारी सो गए मैं कानारी मुझे आचा चलो आप भालू के नाम का एकनी बादा ने मुझे नहीं काना है अच्छा इसे करते है खाती के नाम करनी बादा ने ने मुझे नहीं काना ले लो बाबा ने जिजू जैनभी को तंग मत करो जल्दी जल्दी खाना खालो वरना बात्रूम में बंद कर दूंगी बट बुजे नहीं काहा है यो बच्चे के बीछे पड़ी हो वो नहीं खाना चाता होते रहने दो जनभी ले जो इस वार बच्चे की बड़ी फिकर हो रही है आपको तभी तो अपनी बेटी के रसम उस मासूम से करवाई मिट्टी तक नहीं दी विचारी को आपने लाश, कफन, कबरिस्तान ये सब मुझे नहीं देखा जा था मैं दिल पे पत्थर रख कर गई थी वहाँ और आप नहीं जा सके नहीं जा सका हमारी एक लौती बच्ची अग नहीं रही वो मर चुकी है, मर चुकी है, मर चुकी है अब तो उसे माफ कर दो यह उसकी रूप को भी नहीं बख्शोगे यह रिजु बाबा, अरे रुखो, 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 अरे सणाक, रुखो, हात पकड़ो, अराम से चलो अरे, अरे रिजु, अरे अराम से चलो बेटा, अभी मेल जायेगी बस, रिजु अरे, अरे, अरे रिजु, बाबा, अराम से चलो, तीरे दीरे, गिर जायेगे बाई रिजु, तो स्कूल क्यो आ रहा है, तेरी ममी तो मार गई वाज नानी मेरी ममी है, सिली, सीजी, शी एज एज उग ए तुमारी ममी तो एर क्रैश मेर गई जुट बोल रहो, यूरे रिजु नाई मान्दे दो मेरी ममी से पूछ लो, युछ दो.. तुमने जिसे मिटि में डाला वह कौन थी? पुरिजु बाबा की दूसरी मम्मी थी परियों की शहजादी थी वो उसका नाम था जुबैदा उसकी मम्मी थी फयाजी बेगब और डैडी थे सुलिमान सेड मैंना नानी जैसे? बिल्कुल वैसे समंदर की किनारे पे उनका एक घर था जहाँ वो अपने मम्मी डैडी और अपने रिजु बाबा के साथ रहती थी जैसे हमारा घर है? बिल्कुल वैसा घर था एक बार पता क्या हुआ जब रिजु बाबा बहुत छोटे थे न तो उनकी दूसरी मम्मी लालपरी बनकर फिलम में नाशने लगी जब वो हौले हौले नाच रही थी न तो एक हसीन जवान राजकुमार में उनने नाशने देखा उसने कहा अरे वाह कितनी खुबसूरत लालपरी है इसी तो मैं राजकुमारी बना कर अपने मेहल में रखूँगा बस आनन फानन वो अपने जादू के जहाज में जुबेदा बोड़ा के ले गया मुझे क्यों ने ले गई जादू वाले जाहाज में वो क्या है न रिजु बाबा वो अपने रिजु बाबा को लेने आई ही रही थी कि अचानक उसका जहाज गिरकर तूटके है पर तुम्हारी दूसरी मम्मी आसमान में जली गई अब एक सितारे पे उसका घर है जब रात को वो नाचने लगती है न तो सितारा टेम टेम घरता है मैं भी वाजाओंगा मेरा चंदा दूर कही एक आम के बगिया बगिया में है ठंडी चाओं छाओं में एक कच्चा रस्ता रस्ते में प्यारा सागाओं आधी रात जब हो जाती है जब दुनिया सोजाती है तारों से शहजादी उतर के मुन्ने के घर आती है मीठे मीठे सारे सपने अपने साथ वनाती है सोते मुन्ने की बलकों पे ये सपने वह सजाती है सिरहाने मुवाएं हाले से वगाएं दूर कही एक आम के बगिया दुनिया क्या जाने मेरा पसाना क्यों गाए दिल फुलपत का तराना दुनिया क्या जाने ये वो डांस नहीं है ये कौनसी रिल है? नमबर चार सर नहीं वो जिपसी डांस रिल नमबर वन में है बंजारन लड़की की पहले रिल मिसिंग है सर वो शुरु से नहीं मिल रही है वही तो देखना चाहता हूं मैं उसमे में जुबेदा का डांस नमबर है जुबेदा? उस जमाने की एक्ट्रिस थी बस एक ही फिल्म की थी उन्होंने ये बंजारन लड़की आप बंबई के जुपिटर स्टूडियो में चेक कीजिगा सर यह उनका खुद का प्रोडक्शन था प्रिंट उधर ही से आया था पूरा लॉड था साथ आठ पुरानी फिल्मों का शायद आपको वहां मिल जाए ठीक है थेंक यू वेलकम सर जुपिटर मुवी टोन का दफतर के रहे जुपिटर मुवी टोन ये स्टूडियो का ओफिस स्टूडियो कपका ठ था उगया शुपिस से बील्डर का ओफिस है अम बुल्डर के वाच्मैन है बुल्डर का ओ यह कोई है जो स्टुड़े के बारे में जानता हू कोई भी नहीं है कोई नहीं है नहीं साफ कर दे, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दूमाइड़ सकते हैं, वह कर्दूने की भीदी मरना कोरस्ट करें खुदुक्रिय। तेला जाओन विचारा कौन? हीरालाल जी कर ले आप हीरालाल जी है हाँ मैं हीरालाल हूँ मैं रियाज मसूदू फिल्म जर्नलिस्ट हूँ मैं अंदर आ सकता हूँ आओ बटाओ बैठो आप फिल्म एक्ट्रिस में सुबेदा को जानते थे? बैठो कौन? मिस्स जुबेदा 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 बेबी मैं उसे कैसे बोल सकता हूँ एक जुमाने में उसका बाप स्टूडियो का मालिक था सुलेमान सेट बड़ा कड़ता साला एक बीबी उसके घर में थी और दूसरी जुबेदा बेबी स्कूल के बाद हमेशा मेर पास यह आती थी और शाम को उसके अबबा उसको गाड़ी में बिठाकर घर ले जाते थे क्या गाड़ी थी लंबी सी काली सी हाँ ब्यूक जुबेदा बेबी को डांस का बहुत शौंक था ती इंचारी बाख बाख एंगो बाख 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 आप बाख रोज आई रहसर पे एक दून आप हंदुस्तान की टॉपकी हरोई बाख जुबेदा जुबेदा बाख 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 कि अच्छा हूं जलो मेटा घर जने एक मिल जलो है जब तर्टी यादना अगे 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 मैडम अगे डिकेशन तो है नहीं सेवन तर्टी मिलने जाना रियासल नहीं कर नहीं है अगे अगे उसके बाद सुलेमां सेट नें स्टूडियो नन्दलाल सेट को बेच तीया बड़ा खडूस था जे सुलेमां सेट वरना जुबडभिस बेबी टॉप की हिरो इन बनती एक फिल्म के अंदर उसने काम भी किया था उस दिन क्या हंगामा क्या सुलेमान सेट ने बाप रे बाप बिल्कुल फिल्मी सीन था मलबली ओ मलबली ओ मैं अलबली घूमों अकेली कोई पहली हूँ मैं अग़ली हाए मुझे चाहा मिले जाए इन हावाऊ की सहली हूँ मैं तुभर अनजिली हाँ तुभर सजीली हाँ किर्मी हूँ मनमें तले गुषipln में शबन्न तभी हूँ मैं कभी हूँ शोला शाम और सबेरे सारंग मेरे मैं भी नहीं जानू आखिर हूं में क्या ननलाल दिया आजी I hope you know what you're doing पिक्चर में काम कराने से पेले एक बार सुलेमान से तो पूछ लेते रोज डालेंग अरे वो तुम मेरे पे छोड़ दो ने जितना पैसा मैंने ये स्टूडियो खरीदने के लिए दिया है ना उतना कोई नहीं देता सुलेमान पे बहुत बड़ा आइसान किया मैंने मेरे हिस्से में आई है कैसी बितावियो मेरा दिल खबराता है मैं चाहे जाओ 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 मैं इक पर हूँ यहाँ मैं हूँ इक पर गहाँ मैं अलबली घुमो अकिली कोई पहली हूँ मैं मैं अलबली घुमो अकिली कोई पहली हूँ साम बली किदर आओ सलाम सुलेबान सेट रंदलाल को बाहर बुलाओ अंदर सोच चल रहा सेट अरे शॉट गया बहार में मैं बोल रहा हूं नहीं से बाहर बुलाओ जाओ सुलेमान भी नाच करेगा इसका काम्याभी पे मैं बोलता है सुलेमान भाई आदा बरसे केसे हाँ आई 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 ये तश्रिफ लाइए सेट जब से आपने स्टूडियो बेचा है आपने तो यहां आने की एक बार भी जहमत नहीं की आप आगए हमारी तो किसमत जाग गई है आज अरी बेटी कहा है आपकी बेटी इज़त दौनत सौरत इसकी मनजिल तै कर रही है आज उसके इस्टाड़म का पहला दिने ने आप इक आसिवाद की कमी थी से डाओ जटा प्यूप जुबेदा को वरगलाने के चुर्म में मैं तुमें जेल भज़वा दूँगा वो लड़की अभी नाबालिग है मैंने उसे नहीं वरगलाया सेट बेबी अपनी इच्छा से मेरी पिक्चर में काम कर रही है वो खुदाईती मेरे पास है आप चिंता नहीं करो सेट मैं एकदम साफ सुत्री अच्छी फिलम बना रहा हूँ जुबेदा मेरी बेटी के जैसे भी तो है बंद करो हाँ जी हाँ जी सुलेमान राई कट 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 बंद करो ये लचरपन और चलो मेरे साथ घर चोड़िये चोड़िये मुझे मैं नहीं हाँगी जुबेदा इस्वक तुम अपने अबबा के साथ चली जा ऑड़िये जुदा, जुबेदा सीधी जा आगे गारी में बएटो मैं नहीं जाओँगी मैं ले कॉंट्रक साइं क्या है मैं फिल्म पूरी करूँगी ऑसे दिजर काम लीज है हम लो ये बाद में सब तैय कर सकते हैं अजा सुलेमान भाई मेरी इन्वेश्में का क्या होगा अगर इसे कोगे जांके गड़ी में बैठे अगर इचली गई तो मैं डूब जाऊंगा से अरे तो डूब जाओ अरे भाद मानो कुझ सुलेमाल में अगर पशुली अगरे तो अपनी मनमानी से बाद याएगी सुलेमान से अरे चारा प्रषे प्रिस्तॉब जाओ जाओ ये जगा हुआ तुम्हार ले नही है सेर जी, हाजी, तुम्हारा सट्या नॉस हो गया, हाजी, हाजी, वो भी क्या जमाना था, वा, क्या जमाना था, उस जमाने के, फिल्म इंड़स्ट्री के लोग, बड़े जिंदा दिल थे, आज कल की तरह ने, यह लो, मुझे बंजारन लड़की की वो पहली रील की तलाश है, जस में वो डांस नंबर था, वा, क्यों? विल्म जनलिस्टों ना, आर्टिकल लिखना चाहता हूं, सुना है, बड़े कमाल का जिपसी डांस था, हाज, वो गाना मैंने डिरेक्ट किया था, हीरा लाल, लिखो हीरा लाल, लिखा है, अरे, उस जमाने के अंदर, डांस डांस ह लेकिन वो रील मुझे कहा मिलेगी? अब कहा से मिलेगी? सब खत्म हो गया, वो जमाना गया, वो जमाना गया, अब तो सुना है कि सुबेदा बेबी भी किसी के साथ भाग गई थी, बाद बाद में इश्क विश्क के चकर में उसका मुर्डर हो गया, अब तो सिर्व एक ही बटी है, रोजी, रोज डार्लिग मेरी मा काई उसमें पड़ा है, जारन लड़की, बेगुदा फिलम के पीछे क्यों पड़े हो, मिली, मिली, नहीं, अगर मिल भी जाती तो देखकर क्या फार्दा हो जाता, मेरी मा की एक जलत तो मिल पाती, नानी, तुम किसी रोज फिल्म अक्टर्स को जानती हो, रोज, कि तुझे ने बताया हिर तुझे नानी तुम तो नाम सुन्ते बभी गड़गी, जब ही यजे ती है, जड़ हाथ लगाए, सुखा पड़ जाये, तेरे नाना औ तेरी मान तोनोपे जादू कर रख था उसने अज़ दिखाई दिखाई दे रही है तुली वहाँ है वेलकम मैं दियर जिर रोस हमेशा की तरह तुम आज भी बस खुबशूरत दिखाई दे रही है थांकि यू जूली वड़ी शांदार पाटी है लुक्स ब्यूटिफूरत होगी ही अगर बेटी किस बाप की यह है मैं ननला सेट को भी साथ लाई हूं आपने इसे माफ कर दिया है ना सोचेंगे अगर ये शराब पी कर बच्चियों को बर्गलाना चोड़ दे तो अरे कैसी बात करते हो से एक बार गलती हो गई कान पकड़ हाँ हाँ let's forget it now वज़े पार्टी है किस खुशी मैंवाइ मैरे बच्पन के दोस्त साजिद मसूद के वापिस लोटने की खुशी में ऑवाइए मैं आपको नसे मिलाता हूं साजिद भाई ये हैं साजिद भाई साजिद मसूद मेरे बच्पन के दोस्त और ये हैं उनके देवन पॉल्ट यहां यहां आज भी हराम है अच्या वाट पिटी प्रीज शुली यहां यहां तुम नहीं सुद्रोगे सुलेमान कभी नहीं आज तक इसको पने गले से लगायो देखना एक दिन बरबाद करेंगी तुमा अरे बरबाद तो हम पहले हो चुके हैं यार हलो भी आजी जबेदा माइटेया यह लोगिए अपसलुटी गॉज़ज़श थैंक यू हलो भी रोजा मैंने सुना है तुम दोनों स्विजिलन पढ़ने जा रहे हूं हां लुकी गर्ल्स अटेंशन प्लीज लेडिस और जेंट्रमन मेरे अजीज दोस्त साजिद मसूद जो हमें छोड कर पाकिस्तान चले गए थे अब वापिस हिंदुस्तान लॉट आए है ताके मुझ जैसे गुनेगारों को नेकी का रास्ता दिखा सकें ये पार्टी उनके लॉटने की खुशी का जश्न है चेर्स तू साजिद भाई ये जाम साजिद भाई के नाम और तो सराब के नाम जो हराम है औरर जी भाई के राज में भी चेर्स दोस्तो मैं आप सब को एक खुशखबरी सुनाना चाहूंगा साजिद भाई और मैं अपनी दोस्ती को रिष्टेदारी में बदलना चाहते हैं इस लिए मैं अपनी बेटी जुबैदा की शादी इनके साफ़जादे महभूब आलम से करने जा रहा हूँ हमें आप सब के नेक द्वाओं की जरूरत हैं क्ञाटिविश्ट मुझसे क्यों नहीं पूछा अभूने ऐसे कैसे बोल दिया अची मैं अपनो तुम जानती हो कि हमें वही करना होता है जो साहब चाहते हैं अब्बा हैं तुम्हारे जब मेरी शादी हुई थी तो मेरे अब्बाने मुझसे पूछा था आपकी तरह मुझे एक दुदारुगाई नहीं बनना जिसकी नाक पे रसी डालके कोई कहीं भी ले जाए सब मेरा ही कुसूर है क्या इतना काफी नहीं है कि साहब अपना सारा घुसा मुझ पे उतारते हैं अब तुम भी मेरा दिमाग चाट रही हो जुबी मुझे इसा मत सता हूँ मैं सेह नहीं पहूंगी मैं बिल्कुल बर्दाश्ट नहीं कर सकूँगी खुदा के लिए साहब से माफी मांग लो मत रू अम्मी मैं कल अबू से माफी मांग लोंगी लो अबू सेह पाट अबू सेह लोग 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 नहीं कर सकते हैं रहीं बूँची अबबा, I'm sorry I said I'm sorry, Abba तुमने कल मुझे बहुत शर्मिंदा किया है अब मैं तोस्तों के सामने क्या मुझ दिखाऊँगा मकर मुझे नहीं करनी शादी साजित भाई के साथ शादी की बाद पक्की हो चुकी है महीने के आखिर में तुमारा नकात तै किया है पर आपने वादा किया था कि इस साल आप मुझे फिरोजा के साथ स्विच्छलन भेज़ेंगे फिनिशिंग स्कूल फिरोजा के बाप को फिरोजा के लिए अच्छा रिष्टा मिलने वाला नहीं है उसकी ना शकल है नाकल है और मेरी बेटी को तो खुदा ने सब कुछ दिया है फिर तुमें फिनिशिंग स्कूल की क्या जरूरत है घर का काम काश तुमें तुमारी अम्मी सिखा देगी मुझे नहीं करना घर का काम जैनब भी मैं आफिस से तीस हजार रुबे भेज रहा हूँ इसके जए इसकी चीज़ें खरीद देना अब्बू, लीज अब्बू, मेरी शादिया भी मत करा उस आदमी से मैं कैसे शादि करूँगी, जिसे मुझे प्यार नहीं है क्या तालूक है, हाँ, जेवकूफ कहीं कि अमी, इस जालिम से कैदो, मैं मैं बूब से शादि नहीं करूँगी तवबा तवबा, अपने अबबा को खोष रही है साहब एक बार कोई फैसला कर लेते है न, तो दुनिया इधर की उधर हो जाए, वो नहीं बदलेंगे जूबी ले जाले तुछको गुया, आने वाले है सया, खामेंगे आखे बईया, घूनदेगी शहनाई, अंगनाई, अंगनाई नहिंदी है लचने वाली, हाथों में बहरी लाली कह सखिया, अब कलिया, हाथों में खिलने वाली है तेरे मन को, जीवन को, नहीं खुशियां हिलने बाली है मुझे नहीं लगवानी मेंदी बंदे, यह कोई बात हुई, मेंदी तो शगुन का निशान होता है बीटी, मेंदी मिला दूनल कैसे बनोगी मैं तुलर नहीं, कुर्बानी की बक्री हुँ, जिससे अबब अपने दोस को खुश करने के लिए जिवा कर रहे है हाई तौबा तौबा, इक कॉँसा तरीका अब बोलने का हाँ अबभा के लिए बोज बन गई हुँ, तो मुझे बाजार वे ले जाकर बेच क्यूने जालते है चुप रहो, मुझे ये बेगुदा बात हम बिलकुल नहीं सुनने मममो, मदब कराओ मेरी चलो, मेंदी लगवाँ जोवी चलो जोवी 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 मने भी बाज़िफ अए विजय में जोवी नहीं, जोवी जोवी हम जुवेदा खातून जित्ते सुलेमान हैदर साथ, क्या आप मुझे इजाज़त देती है कि आपका निकाह मैभूब आलम इबने साजीत मसुष से एक लाग जर्रे महर एवस कर दू। अगर बोलते वेशर मार ये तो हां में सर हिला दोगे। जाल सूरत की जोड़ी है, अल्ला सुम्दूरों के अपने वह करम से नावादे। जाल सुम्दूरों के आचलने उतरेंगे तारें। महली है रशने वाली हाथों में घहरी लाली। कह सकिया, अब कलिया, हाथों में खिलने वाली है। तिर मन को, जीवन को, नई हुषियां मिलने वाली है। एक्टरी डालने के लिए मशीनरी इंपोर्ट करनी है। पिछले दस महीनों से चक्कर काट रहा हूँ, परमेटरी नहीं मिलता। अजीब चक्कर है यार। मिल जाएगा, मिल जाएगा, सरकारी काम ऐसे ही होते है। असल में बात क्या है, जानते हो सुलेमान, यहां पर लोग एक मुसल्मान को फेवरी नहीं करना चाहते ह। मुसल्मान तो हम भी है यार। हमारी तरक्की में तो आज तक किसी ने रुकावड नहीं डाली। मुझे तो लगता है यहां वापस आकर मैंने बहुत बड़ी गलती की है। कैसी बातें कर रहे हो साजेद। यह तुम्हारा अपना शेहर है। यह घर भी तुम्हारा अपना है। मगर यार आखिर कब तक तुम पर बोज बने रहेंगे हम। वाट नौंसेंस यहां। अदाब चचा जान। अदाब नायर होस्पिटल से मेरा कन्फरमेशन का लेटर अगया है। यह तो बहुत अच्छी खबर है। वो लोग क्वाटर भी दे रहे हैं क्या। तुम बच्चों को घर से निकालना चाहती हो। मैंने तो एक बात कही थी बस। वैसे भी बच्चे अगर अलग रहें तो क्या हर्ज है। कौन सा पर्देश जा रहे हैं। अरे पर यहां से कहीं और जाने की जरूरत भी क्या है। खास तोर पर जबके जुबैदा उमीद से है। क्या। अरे कमाल करते हो यार। मैं दादा बनने वाला हूँ और मुझे किसी ने बताया तक ने। मुझे भी अभी पता चला। तक तो मुझे कराची जाने की तैयारी फोरण शुरू कर देनी चाहिए। जब अब मैं तुम्हें मारूँगा। मेरे अभबा को पता होता कि कराची जाने का प्लान Looks तो हमारी शादी कभी नहीं करते है मेरे अबबा invited जाना चाहते हैं... ächlich तो हमें भी उनके साथी जाना होगा। तो मैं ऑपनी अभबा की साथ जाना चाहते हो। और तुम चाहते हो कि मैं अपनी अम्मी और अबा को अकेले छोड़ कर चली जाओं। सुपेधा, सुपेधा, देखो, अबा नहीं चाहते हैं कि मैं यहाँ घरदामाद बन कर रहा हूं। इतनी अच्छी नोक्री है, हम बंबय में आराम से अलग घर लेकर रह सकते हैं। हाँ, मगर अबबा जाने की जिद्जो कर रहे हैं, वो तो करांची जाने पर तुले हैं। अगर तुम उनसे कहोगे, कि हमें आपके साथ नहीं जाना, तो वो जरूर मान जाएंगे। ठीक है, पहले बच्ची को तो पेडा होने दो, फिर बात करता हूँ। अभी कहने में क्या हर्ज है? तुम उन से इतने डरते क्यों? बस मेरी बच्ची बस थोड़ा इंप से काप बस मेरी बच्ची आल्ला का नाम ले अभी अल्ब तुरहीम है करीम है ज़ब्धा की जचगी असान कर तुम नहायत खुदगर्ज हो साजित एसान फरामोशी की भी हद होती है मैं तुम दोनों की मदद में दिन रात एक कर रहा हूँ और तुम बिना बताये हुए मुझे यहां से सरकना चाते हो अरे कितनी कोशिशों के बाद महभूब आलम को परमनन्ट करवाया है तुम जानते हो यहां लोग मुसल्मानों के बारे में क्या सोचते है आँ वही तो बहुत बड़ी गलती की है मैंने तुमारी बात मान कर यहां हमारे लिए कोई जगे नहीं है आप लोग चुप हो जाएए यह भी कोई लड़ने का वक्त है अरे भाविया आप भी समझाईए ना इसको आप ही समझाईए कि पाकिस्तान चले जाने की सिवा हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है कोई चारा नहीं है यहाँ पर हमारा कुछ भी बनने वाला नहीं वहाँ भी कौन सा बनेगा पाकिस्तान में तो आप लोग भी बड़ी आओ भगत की जा रही है यह न महाजर कहे जाते हैं आप लोग महाजर बको मत तुम क्या जानो इन सब बातों की बारे में तुम तो बस यही चाहते हो कि मेरा बेटा तुम्हारा घरदामाद बना रहे और मैं तुम्हारे आगे पीछे गूमता रहूं बस सच तो यह है साजेद कि जिन्दगी में ना तुमने कभी कुछ किया है ना ही कर पाओगे इधर हो या उधर नालाएक तो नालाएक ही होता है तो तुमने कौन से बड़े तीर मा लिये है यहां पर रहेकर दो चार जलील किसम की स्टन पिच्चरें बनाकर चार पैसे कमा लिये है तो समझते हो बहुत बड़ा मकाम मिल गया है तुम्हें आपना समझके घर दिया बेटी जी تم मारे काम के लिए भागा भागा पृतारा और जिल्लत और गालियां तो तुम क्या समझतेओ मेरी को इस्ट नहीं है मैं यहां से जारहा हूँ और जहां भी जाओंगा मेरी पहू और उसका बच्चा मेरे साथ जाएंगे मैं तुम्हें कभी बख्षने वाला नहीं हो साजिद तुम जहां जी चाहे जाओ लेकिन मेरी बेटी तुमारे साथ नहीं जाएगी और ना ही उसका बच्चा जाएगा मगर चाचा मेरी बीवी और मेरे बच्चे को तो चलो बेटे अब इन लोगों के साथ हमारा कोई गौस्ता नहीं मुबारको बेटा हुआ है महिंदी है तुछने वाली हाथों में गहरी लाली तह सकिया अब कलिया हाथों में खिलने वाली है तिर मन को जीवन को नई खुशिया मिलने वाली है महर की रकम एक लाग रुपे ते हुई थी वो तलाग से पहले आदा होनी चाहिए लड़की अपनी महर की रकम मुआफ करती है फिर तो तलाग फौरण दिया जा सकता है बोलिए मैं मैं महभूब आलम अपने पूरे होश औहवास में अपनी बीवी जुबेदा खानम को आज़ाद करता हूँ मैं तुमें तलाग देता हूँ मैं तुमें तलाग देता हूँ झाल झाल सास भी लेती है जो कठ पुद्रिया झाल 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 सो गए, हो गए, दिल के अपसारी सो गए, हो गए, हो गए, हो गए, दिल के अपसारी यू हूँ, आटी रोस इस सवच धिल करताः क्त हो माइ गौड ये यो ख्या हू रह तो शादि के फोटो है ये तो स्पिना उच्ष्प ह्या रह रह ये कौन जला रह बहु जार रह तू प नों म्यूइव् वो क्या शादी का जोड़ा मज जलाओ तूपी क्या तलाख हो गया God ये तो हो नही था Don't worry, my dear That Mehbub Alam just didn't measure up to you वो तुम्हारे लायक ही नही था शौहर तो शौहर ही होता है आप चाहे कुछ भी समझे Don't more Spine-less men like that just aren't worth it तुम्हें एक असली मट चाहिए तुम्हारे अबबा जैसे चलो, Zuby चलो, Beta अबबा ऐसे कैसे हमें छोड़के चले गए क्या हुने मारा जराभी खायल नहीं आया अपने अबबा की तो बात ही मत करो और अगर उन्हें तुम्हारा ज़रा भी ख्याल होता तो मिलने नहीं आते तीज साल हो गए एक भी खत नहीं लिखा उनहें नानी अम्मी और रोस का क्या रिश्टा था रोस तो अगर नहोती तो तुम्हारी माँ आज भी जुन्दा होती अर हमारे बीच में हो दिए क्यों? क्या किवसने? बताओउने नहीं टीक है मत पताओ मैं खुदी जा जा पूछ लूँड़ा Kitty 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 कम on Kitty, come and have your milk that's a good girl come on Kitty come on, come to mother come oh my baby मैं रियाज मसूद हूँ, जुबेदा का बेटा, तुम जो कुछ भी बेच रहो हमको नहीं चाहिए, अब तुम जाओ, जाओ. मैं कुछ बेचने नहीं आया है, मैं रियाज मसूद हूँ, जुबेदा का बेटा. जुबेदा, कौन जुबेदा? मेरे नना थे, सुलेमान सिथ. ओ, तुम पॉम्पस आओ. ये आप के लिए. ओ, तांक यू. रोसे पुर अंटी रोस. अंटी रोस. तुम हो जुबेदा के बेटे. तुम हो जुबेदा के बेटे. तुम हो जुबेदा के लिए अंटी रोस से क्या चाहिए? अँट वस्टो रोमांटिक. एक राजकुमार, एक राजकुमारी, घोडे परसवार, जैसे बरियों की कहानियों में होता है. अंट्यू थरस्टी? ठीक है, आपने अपने अंटी रोस की खादिर पीलो. चलो, कवर्ड मेरा मैं, ले आप। मां! चीर्जू चीर्जू येर्स टुजू बेदा. यह नो उस लड़की में बड़ा दम था. तुम्हारी वो गिलगिली, डरपोक, फयाजी बेगम की तरह नहीं थी? क्या कह रही हैं आप? वो मेरी नानी है, प्लीजू. वाल, I'm sorry, my dear, but it's the truth. अगर फयाजी में थोड़ा सा भी दम होता, तो वो सुलेमान को संभाल लेती. और तुम्हारी अम्मी की जिंदगी बरबाद नहीं होती. लेकिन नानी का तो ये कहना है कि सारी बरबादी की जड़ आप हैं. वो तो ऐसा ही बोलेगी. आखिर सच किसको पसंद है. तुम्हारी अम्मी जुबेदा और उसका बाप दोनों एक ही मिट्टी के बने थे. बेहद हसीन और साथ में धिट्ट। तुनों अपनी अपनी बात पर अडगे. And Zubeda was so unhappy. मैंने तो सिरफ उसके जिंदगी में थोड़ी से खुशी लाने की कोशिश की. Yoo-hoo. Hello Aunty Rose. Hello. Hello. देखो, इस भूत बंगले में रहकर ना तुम भी भूत बन जाओगी. जिंदगी भर ऐसे बैठे बैठे दिवारें थाकती रहोगी क्या? Huh? रिजु की देख बाल जो करनी है. अरे जिजु को दो तीन घंटों के लिए अपने नाने के पास चोड़ दो. जाओगी. और रहाँ आँ आँ आँ. और अभा? अरे अभा को मैं देख लोगी. अब जली सत्यार जाओगी. Okay? Come on. Zenabi. I am coming. Okay. क्यों बही, कहां की तैयारी है? सूली डियर, मैं तुम्हारे डॉर्टर को किद्नाप कर रही हूँ हाँ, हम लोग राजभावन फ्लाशो देखने जा रहे वहां खुली हवा और ठूलों के बीच इसके गालों में भी रन आ जाएगा बट-बड़ी असारी है, कम ली थी? आप ही ने तदी थी? ओ, अच्छा देखो रात को अंधेरा होने से पेले घर वापिस आज़ा ना बच्चा तुम्हारे बगार सोयेगा ने ओके, सी यू, बाई बाई-बाई बाई अच्छा अंटी रोस ये तो गलत रास्ता है राजपवन तो उस तरफ है तो क्या मैं तुम्हे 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 बेंगन और गेंदे के फूल दिखाने ले जाओंगी? हाँ? वो सब तुम्हारे अबबा के लिए कहा था मैन एंड होसे अज़ा है मैन एंड है तुम्हे जाओंगी बेंगन के लेका तुम्हारे अज़ा रास्ति याओंग actॉ कर दो प्रफ़ल म्हाँ झाल कर दो कर दो कर दो व्हाँ कर दो कर दो स्ट्धां वक्तर में स्ट्ध शर्भाए भाँ अंधारी शर्भाँ, सुख़ उ owl में है अंधा लॉक्तर टीड़नesting है झाल झाल क्लेज मेशीे फिक्ट소 क्ले झाल फिक्टो क्लेजी झाल डिक्टो हुआ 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 है आप तो आपने सब को डरा दिया अफकोस युवर मैगनिफिसेंट अज यूजूल लेकिन आप तो इतने बड़े घुर सवार आज अचाने गिर क्या से गे रोज एक पल को दो चमकती आखों ने हमारा ध्यान भंग कर दिया यू फ्लाटर रहा कहीं फ्राक्टर बैक्चर थो नहीं हुआ नो फ्रेट, not to worry ओके रोज ये मरिगने नहीं कॉन है इनसे आप हमारा तारूफ कराएंगी या हमें खोधी करना होगा सुपसुरत नहीं इसका मतलब है जरूफ इतना ही हसीन होगा मेरी फुपी का नाम था और वो बिल्कुल हसीन नहीं थी अच्छा अच्छा इस हसीन वाली जुवेदा को हमारा पुलो मैश कैसा लगा घोडे बहुत अच्छे थे सिर्फ घोडे आपकी नजर घोडों से उपर गही नहीं घोड सवारों पर अच्छा रोज हम शाम को ताज में डिनर दे रहे हैं दोनो टिंगों के लिए आप भी जरूर आईएगा इने भी साथ लाइए इनके आने से मैफिल बेचारागा हो जाएगी लेट मी सी जुवेदा डियर आओ भी फ्री दिस इवनिग नहीं मुम्किन नहीं लगता विक्टर जुवेदा आज फ्री नहीं है उसे बहुत जरूरी काम है आज नहीं यह सब हम नहीं जानते हम जुवेदा के यहां जा रहे हैं इनको लेने के लिए आठ बचे आप तेयार रहेगा जुवेदा खबरदार विक्टर जुवेदा के माबापने इन्हें बहुत संभाल कर रखा है इन्हें अकेले बाहर जाने की इजाज़त नहीं है ओ तो ठीक है हम आपकी हाँ आप दोनों के लिनी आजाएंगे ठीक आट बचे तिल भी मीट अगेन देन लवली लेडिस बाई मैं ठीक लग रहे हूं ना अटी रोज यू लुक स्माशिंग पता है साडी बलाउस मेरी पहली फिल्म के लिए बने थे ओ गाड तो बी यंग अगेन सौचान भी चमकेंगे तो क्या बात बनेगी तुम आए हो तो इस रात की आवकात बनेगी विक्टर तुम तु बचारी बच्ची को डरा रहे हो जरा आपने दिल को संभालो पूरी की पूरी गजल सामने हो तो शेर के लवा और क्या सुचेगा रोजस फर रोज ओ रोमांटिक अचिस अड़ येलो रोजस विक्टर तुम्हे तु हर मौके की पहचान है थांक यू और इस इस वर यू नो आपन्ट ये तुम्हे ने ले सकती तुर्ट बी सिली माई जियर नहीं लेना है तो मत लो लेकिन थोड़ी दिर पहनने में क्या हर्ज है कमा ये ठिए तुम्हें जाओ को दिया, मैं थो में वे खोड़ी दो कमवे साथ जाओ में उस गाड़ी में की उन्सवाzd चौँट जब में तौशप में युगा क्वारी. युरी इसलिए लुए है। इसलिए विर उप टूए है। और जिए यठ टूबीग इस बीए गया है। इस अंथ वेगी तूए रज रवार्टी। बाइ और रंग और हु़स्ट यालसी मार्तिया डाउन से तो कि विए चिसा खार्मी के विए कैंट की झा की कि तु Anime है चेर्स चेर्स शाल्वी दान्स जी मुझे नहीं आता मैं जो करते हूं बस वही करना शाल्वी डोन्ट बारी चेर्स बारी करते हम नहीं उक्रीव आता चेर्स वहीं वहीं झाला काई। हमने आप से हसी नवरत नहीं देखी नजरों में यही चेहरा हमेशा रहना चाहिए हम आपके साथ सारी सिंद्गी पिताना चाहते हैं क्या आपको हमारे दिल और महल के मलिका बनना मन्सूर है माफ कीजी मुझे चक्कर आ रहा है पिसरा बैठ जाओ माफ कीजी मुझे पिसरा आपके बनना चाहिए झाल झाल जुबएदा आप हमें इस तरज छोड़के नहीं जा सकती हमसे दुबारा फिर मिलना होगा बोलिये कब मिलेंगे कल देखिये मिलना तो होगा औरना हम आपके घर के सामने दर्वासे बैठ जाएंगे और तब तक नहीं जाएंगे जब तक आब बाहर नहीं आती सुबध आप कुछ कहते क्यों नहीं सुबध जाएंगे। सुबीना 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 इस सब क्या पागलपन है इस सब क्यों हो रहा है अरे लोग बस इश्क में पढ़ जाते हैं माइटिया इस क्यों का कोई जवाब नहीं होता मैं उनसे फिर नहीं मिल सकती मिल नहीं सकती मगर फिर भी मिलोगी कभी नहीं पेलम वेल्टंगफ वेल्टंगवी वेजान नमी जोबी कहाँ चली देखें एक जिनमा देखें आंटी रूस ने अबासे केगा टिकेट महुगाया है खुदा आफिस अम्मी खुदा आफिस अम्मी आंटी रूस कॉनसे पिच्चर देखने जा रहे हैं अहे तुम फिल्म क्या देखोगी तुम्हे तो अपने सपनों का राजकुमार मिल गया इस तरह मैंने उन दोनों की कई बार मेल मुलाकाते कराए और फिर एक हफ़ते के बाद विक्तर जुबेडा को अपने रोयल हवाई-जाज में बिठाकर फटेःपूर ले गया और मुझे यह इहां अकेला छोड दिया अरे अकेला क्यों तुम्हे तुम्हारे नानी के पास छोड़ा था तों प्लेम हा मैंडियो उसे ऐसा मुका फिर कम मिलता and she was so happy. कित्से खूबसरत है, आपने पसंद किये थे? जी नहीं, महराज ने खुद अपने हाथों सो एक एक फूल चुना है, खास आपके लिए, और इसमें एक ख़द भी है, मुझे अजाज़त दीजिए? जी, हुकम. मेरी जान, ये आठ गुलदस्ते हमारे पहले आठ दिनों की यादगार हैं, इसके साथ मेरा सारा प्यार सिर्फ तुम्हारे लिए, तुम्हारा गुलाम विक्टर. ये विक्टर कौन है? फतेपुर की राजा, विक्टर उनका घर का नाम है, तुम उनसे मिली कैसे? आउंटी रोज ने मिलवाया था, देखो जूभी, अगर साहब को पता चल गया तो आफ़त खड़ी कर देंगे, वो मुझसे शादी करके फतेपुर की रानी बनाना चाहते ह बेटा, ये राजे महराजे बड़े आयाश होते हैं, बोली भाली लड़कियों को फांसने के सब गुर जानते हैं ये वो कहते हैं कि उन्हें इस सरह कभी किसी से प्यार नहीं हुआ प्यार? वैसे भी, वो तुम से कैसे शादी कर सकते हैं, वो तो हिंदू हैं नजाने कमवक्त कहरम में कितनी राणिया पहले सी भरी पढ़ी होगी, मुझा मजा बदलने के लिए एक और सही तुम क्यों नहीं चाहती कि मैं फिर से शादी करूँ बेटा, तुम्हारे अबबा बहुत अच्छा रिष्टा तैकर रहे है, रड़का अमरीका में पढ़ता है, आला खांदान है जिससे मुझे मुझे महबत है, मैं उसी से शादी करूँगी यह जो प्यार महबब के राब तुम अलाप रही हो, शायद भूल गएं कि तुम्हें एक बच्चे की माँ हो अम्मी, वो मुझे रिजू से थोड़ी अलग करेंगे वो बहुत ही प्यारे इंसान है, एक बार मिलकर तो देख लू मुझे नहीं मिलना प्लीज अम्मी, एक बार, सिर्फ एक बार, मेरी ख्वाइश भी पुरी कर लो प्लीज बाल जाओ, अम्मी नमस्ति बेगम साथ वाह, क्या कहने हैं, आप तो अपनी बेटी से भी ज़्यादा हसीन निकले आप बेजा तारीफ कर रहे हैं, राजा सहाब शायद ही नहीं अदाओं की वज़ा से आपने मेरी बेटी का दिल जीत लिया होगा देखिए, मैं आपको किसी गलत फहमी में नहीं रखना चाहती जुबैदा के वालिद ने जुबैदा का रिष्टा कहीं और तै कर दिया है और ये रिष्टा हमारी हैसियत और मजभब के मद्दे नजर ज्यादा मुनासिब है आपको नहीं लगता कि दिल के रिष्टे कहीं ज़्यादा मजबूत होते क्या आप एक बार फिर अपनी बेटी की खुशी अपने एहम के खातिर खुर्बान करना चाहते हैं मेरी बेटी क्या आपकी वाहिद बीवी होंगी जी नहीं जब हम 12 साल के थे तब हमारी शादी चंदरपुर के राश्कमारी से कराई गए उनका नाम मंदिरा देवी है बच्चे जी दो एक लड़का और एक लड़की यानि कि हमारी बेटी के बच्चों के कोई हक नहीं होंगे छोटी रानी की संतान होने के नाते उनके जो भी हक हैं वे उन्हें अवश्च में लेगें बेगम साहिबा और रियास का क्या होगा जी हम उन्हें गोद लेने के तयार है खुदा ना करें मैं अपने नवासे को हिंदू तर्वियत से क्यों पलने दूँ बेगम साहिबा अगर उनकी परवरिश एक मुसल्मान की तरह से पही हो तो हमें कोई अतराज नहीं बोली हमें आपका आशिरवाद है अब मान भी जाओ अम्मी मेरी एक तमन्ना तो पूरी होने दो एक शर्त पर तुम्हें रिजू को हमारे पास छोड़ना होगा यह कैसे हो सकता है मैं रिजू की बिना कैसे रहूंगी मैं उसकी मा हूँ मा तो मैं भी हूँ बेटी एक वही तो हमारा नाम लेवा रहे जाएगा इस दुनिया में हम रिजू को नहीं छोड़ सकते हैं अमी जूबी बेटा तुम चंद दिनों की खुशी के लिए इस बच्चे की पूरी जिंदगी बर्बाद कर रही हो यह तो उस राजा का वक्ती जुनून है दो चार दिन रहेगा फिर उप जाएंगे वो नहीं अमी वो मुझे सच्ची दिल से चाहते हैं पर रिजू को अकेला छोड़ कर कैसे चाओ मेरा बच्चा मेरी अपनी चांट से प्यारा बच्चा रिजू सब कुछ इतना दुश्वार क्यों है हम्मी मुझे रिजू को साथ ले जाने दो आप कुछ भी कहिए, मैंसे ले जा रही हूँ चाहे अब चाहे जाँ ये रहे घुजर मेरी मंजिल का है मिरा हम सब मुझे रिजू सब अब चुजर मुझे नहीं अब चुछ नहीं तुम्ही ने मुझे ले जाने से रुका था पर खुदा का शुकर है कि मैंने तुझे अपने साथी रखा वरना वहां पता नहीं तेरा क्या हर रहना अच्छा, नानी, वातेपुर में अम्मी के साथ क्या हुआ था? पता नहीं. तुम्हें सब कुछ पता है, तुम मुझे बताना नहीं चाहती, मुझे लगता है, अम्मी ने वहाँ भी डायरी लिखी होगी, वो डायरीया कहा है? मैंने डायरी जलादी, सारी की सारी डायरीया जलादी. आप जूट, तुम्हें अम्मी की हारी कहीं संभाल करक्खी है, वो डायरीया भी जरूर तुम्हारे पास होगी, दो मुझे. क्यों सताया हो मुझे पेकर में जिसको तेको हाथ हो के मेरे ही पीजे पढ़े रहते हैं पहले तुम्हारे नाना ते पर तुम्हारे अम्मी और अब तुम् को है को है खो है खो है कुछ में प्रफढ़े झार कुछ में हुआ Wikipedia तुम्हार कई जडु रहता कोच में अग्या तुम्हार में यार का ने जायए थेढ़ है तू ले, ले, चाक ले इने, ले, बख्त आज जो कुछ हुआ, कहीं ख्वाप तो नहीं था क्या ये सब इस दुनिया में मुम्किन भी है चहरा मेरा था, निगाहें उसकी खामोशी में भी वो बातें उसकी मेरे चहरे पे घजल लिखती गई शेर क्याती हुई आखें उसकी थीरे थीरे गाऊ, हाले हाले गाऊ, तेरे लेहे पिया भी में भी में गाऊं धीमे धीमे गाऊ, धीरे धीरे गाऊ हाले हाले गाऊ, तेरे लेहे पिया, गुन-गुन मैं घाती जाऊ, चुन-चुन, पाय छनकाऊ, सूं-सूं कब से दोहराऊ, पिया, पिया, पिया गुल्शन महके महके ये मन देहके देहके और तन देहके देहके क्यों है बता पिया मन की जो हालत है ये तन की जो रंगत है ये तेरी मुहबत है ये पिया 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 घोन घोन मैं गाती जाओ चुन चुन पाय स्चन काओ सन शन चब से दोहराओं पिया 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 पीया, पीया, ओ, जिंदगी में तू आया तो, धूप में मिला साया तो, जागे नसीब मेरे अन्होनी को धा होना, ढूल बन गई है सोना, आके अरीब तेरे प्यार से मुझे को तू ने छुआ है, रुब सुने है रा तब से हुआ है, अईया और क्या तुझे में दिया तेरी में घाहो में हूँ, तेरी ही भाहो में हूँ, खावों, खीराहो में हूँ, पीया, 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 गुर्दू में गाते जाओं छुन-छुन, कायल चाईं काओं सुन-सुन, तब से तो हुआओं पीया, पीया, पीया झाह सकते हमाइये हैं उसेतल खायँ पिया पिया मैंने जो खुशी पाई है जुम के जो रुत आई है बदले ना रुत वो कमी है दिल को देवता जो नागे सर छुका है जिसके आगे तूटे ना भुत वो कभी कितनी है मीधे कितनी सुखा है तूने सुनाई है जो कानी मैं जो खो गई मैं हो गई आखों मैं तारे चमके रातों मैं जुगनो दंके मिट गए निशान वंके पिया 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 गुन गुन मैं गाती जाओं छुन छुन पायल छुन गाओं सुन सुन तबसे दुभराओं और पिया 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 थू जुगना रिजु नास्ता ठंडा हो रहा है नानी यह सुन अइसा लग रहा है कि कोई मुझे जादू कालीन पर बिठा कर नहीं दुनिया में लियाया है क्या ये फतेपुर का राज महल है या मेरा ख़ाम मुझे फतेपुर जाना है विक्टर कहते है कि तुम मुझसे इतना फ्यार क्यू करती हूं क्या महभबत में घोटन होने लगती है क्या इंसान प्रेम बंधन में जकड के कैद हो जाता है मुझे तो इससे पहले कभी अपने आजाद होने का एसास इस तरह नहीं हूँ जैसे मेरे पर निकल आये हो अगर वो कहते कि अभी अभी कूट पड़ो तो बिना जिजक कूट पड़ती क्या देख रहे हैं आपकी आखे चीते जैसी तेज आखे तुम्हें डर लगता है कि कहाई हम इस मिर्ग नइनी को खाना जाए हाँ सुना है जिनकी आखे करीब करीब होती है वो बड़े ही जलाध होते है अच्छो हाँ मत करो अगर तुम्हें यह करना बं नहीं किया तो हमारी इस। कर नहीं किरनी रशिया आखो आखा वाली दुहन को फौरन सुहाग obtर के बाद काल कोठी बंद कर दिया जाएगा अंटर्यों के साथख मुझे जहर देकर खदम कर देगी कन बंदिरा देभी? अरे वो एक शरीफ राजपूत बहु है वो जानती है कि अच्छी फसल के खातिर हर साल हम राजपूतों को एक नही रानी लेके आनी पड़ती है ऐसे ही वदेबुन में कई सालों सा अकाल पड़ा है ओने दो अकाल, ये राजपूत अब आगे कोई शादी नहीं करेंगे वर्ना? वर्ना क्या? वर्ना? अरे नहीं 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 मुझे बदा करो मेरे अलावद किसी से प्यार नहीं करेंगे मुझे इजर उदे तांक शागपर यह पढटी है मैं तो तुम्हें किसी दूसरे की तरफ देखने भी नहीं हूगी यह तो जात्ती है भई कनिखियों से चुला तो हम भेंगे हो जाएंगी अरे ऐसा मत करो अरे चलो तुम्हें साही शर्ते मंजुख ठीक है गुड गुर्ल गुड गुड गुर्ण आपकी अंगूठी की तरफ शांदार तो नहीं है लेकिन बनभाई गई है उत्वे ही प्यार से तो आप भी उन्ठाई अक्षर का मतलब जानती है अब आप मेरे हो गए सिर्फ मेरे एढिप मेरे जटी केते पीर गटी है मतिर जाये फिर इंडर लागे ये भारों के सरियों रहा जारी लुद यो दो रहा जारी सरियों नखन आजारी आजारी सरिये लुद विछो रहार लागे के भई भादू मा तेलियो मित्टे रएने गड़िये मोदे कई सारो वो पीरो रे नादे सारो वो पीरो वोEE के रएने गड़िये माती रएने ये मैसे रएने गया रे शोट यहां सब कुछ कितना हसीन है यह फटेपूर का राजमेहल है या मेरा ख्वाब सुस्वागत मुरानी मिनाक्षी देवी आपको अपना नया घर मुबारक हो लगता है कोई जुबी को भूल गया नहीं पिलकुल नहीं गिरवर सिंग जी आपने याद फर्म होकुम क्या महाराणी साहब ने छोटी राणी से मिलने का समय दिया है आप उन्हें या क्यों नहीं बुलवा लेते एक कुर्सी उनके लिए भी लगवा देंगे गिरवर सिंग जी छोटी राने खुद मंदीरादीदी के महल में जाकर उनसे मिलेंगी ठीक 11 होकुम आप जाकर उन्हें इतला कर दीशें जो हुकुम यह कैसा आफभाव है वो भी तो घर की है कोई क्वीन ओव इंगलंड तो नहीं राजमेल के अपने कुछ दस्तूर होते हैं जिनने हम नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं बहुत जल्द तुम्हें भी इनसा बातों की आ अलाद अवरत हैं तुम जस्यू को तो निगल जाया और टकार तक नहीं ले पहले तो सर से पाओं तक देखेंगी कहीं गलत रंकी सारी तू नहीं पहले माल कैसे बने मेकप ढंका है अगर एक भी चीज गरबर हुई तो समझ लो कि तुम्हारी खैर नहीं है ओ माइगाड वो तो हिंदी फिर्मों की सास लगती है पैरशू जी ते रहा हूँ आएएए बैठी क्या ना मैं बेटे का देखते चे और उम्र चार सार साड़ेती बच्ची नहीं दिखी वो अभी सो रहे है आपको अपना महल तो पसंद आया कोई तक्रीफ तो नहीं जी नहीं शुक्रिया यॉर हाइनस आप हमें मंदीरा कहकर फुकारे या फिर मैंडी जैसे ये जच कहते हैं आपको मैंडी दीदी कहना ठीक रहेगा आप लोग आप उसमें जनानी बाते कीजिए हमें जाज अच्छा हैंगे और हम आपको क्या कहें मिनाक्षी मिना मीनू या कुछ और जैसी आपकी मर्जी एम कैसे रहेगा हम अपनी चारों बेनों को ऐसी बुलाते हैं एन एस टी और आर आप तो ऐसी नहीं है जैसा मैंने सोचा था कैसी नहीं कुछ नहीं मंदीरा देवी मैंडी मैंडी दी दी एम एक बात याद रखे वरना लोग कहेंगे कि आपको तमीज नहीं है हम आपस में एक दुसरे को कोई भी नाम दें लेकिन औरों के सामने आप हमेशा हर हैनस या रानी साहबा ही रहेंगी किसे को ज्यादा करीब नहीं आने देना चाहिए समझें ओहो यह सब याद रखना आपको बोर नहीं करता और एम इस स्लीवलिस ब्लाउज आपको नहीं पहनना चाहिए और पला हमेशा सर पर रखना चाहिए और यो मेक अप माई डियर इसका भी कुछ करना होगा मैं अपनी मर्जी की कपड़े नहीं पहन सकती जिससे जी चाहे खुलकर बात नहीं कर सकती मैं तो घुट-खुटकर मर जाओंगी माई डियर एम आपको रानी साहबा बनना है तो उसके लिए महनत दर्गार है लगता है हमें आपको सब को सिखाना पड़ेगा आपको इन सब बात ओंगा अनुभव कहां तो फिर नए बलाउस के नाप के लिए हम दर्जी को आपके पास भीचते हैं पर विक्टर को यही पसंद है और उनका नाम हर्गिस मत लीजेगा और उनके सामने महकी महकी है राही बहकी बहकी है निगाही है ना हाइरे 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 घेरे हैं जो ये बाहें पाई है मैंने पराहें तु दिल के तारों पे गा, कीत ऐसा कोई नया, जो जिन्दगी में कभी हो न पहले सुना पल्कों में सपनी सजा, सपनों में जादु जगा, तु मेरी राहों में चाहट की शमी जला मेहकी मेहकी है राएं, बहकी बहकी हैं गाहें है ना हाईरे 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 जल्दी उठकर भी हमें कौन से लड्डू मिलने वाले हैं, हमाराज। उदय क्या आप अपनी भावी को विष्ण ही करेंगे? ओ हो, शमा करें, शमा करें छोटे रानी सा हुकम। दरहसल हुआ ये कि आपके तेज और जलाल के सामने मेरे होश औ हवास उडगए। ये समझने में जरा देड लग गई कि सामने किसी परी का चहरा है या खुद सूरज जमी पर उतराया है। आपके चर्णों में शत शत बनाओ। अच्छा अब आप अपनी भावी के खित्मत में हाजिर होने के लिए गाहे गाहे वक्त निकाल सकेंगे? अजी हम तो इन शराबी आँखों के शिकार हैं। आपकी इजाज़त हो तो बंदा सवेरे, बूपह, शाम इन्ही के चर्णों का दास बना रहे। तो आज से ही शुरू करते हैं फिर। बस बस बहुत हो गया आप आप जाईए यहां से उदैसे। अच्छा इजाज़त दे। हुकुम के बाजशाह और दिलों की मलिका को अलविदा कहता है यह चिड़ी का गुलाम। क्या वो हमेशा ऐसी बहकी बहकी बाते करते हैं। मस्खरा है। बच्पन से बिगड़ा हुआ है। यह था हुआ है। Richter यहां अच्छा नहीं लगता एवरीधिन इस जिस्ट परफेक्ट विक्टर बस रिजू को देखने को बहुत दिल चाहता है बगवान ने चाहा तो एक दिन यह भी हो जाएगा ठीक है यह क्या है तुम्हें कुछ दिखाना है आपको कैसे पता चला मुझे ऐसा ही चाहिए था यह तुम्हारे लिए नहीं है मैंडी का प्रेज़ेंट है हम दोनों की तरफ से हम मैंडी को प्रेज़ेंट क्यों दे रहे हैं अरे शुक्रवार को मैंडी का जम दिन है कैसा है मेरे लिए इतनी हसीन चीज कभी नहीं लाए तुमको अपने दिल में जो बसा लिया है कहो तो चाती चीर के दिखा दे दिल अपने पास संभालिये मुझे कुंदन का हार चाहिए बिल्कुल ऐसा अपी बहुत चाचरा है है नि मिनाक्षी हाँ बहुत सुंदर है आप तो बिल्कुल शहसादी लग रही है आइडिया जो है वही तो लगेंगी है हाँ सोत है क्या शहसादियों को केक काटनी की इजाज़त है या इसके लिए भी केक कट्टिंग इंचार्ज किसी एडीसी को बुलाया जाए क्या जाए आपको मालूम है अज क्या दिन है शुक्रुबर भूल गया आज हमें मिले पूरे छे मेने हो गए अरे पहले क्यों नहीं बताया अब प्रेजेंट कहां से लेके आए अच्छ बोलो क्या चाहिए कुंदन का हार मैंडी दी जैसा उससे भी ज्यादा एक नायाब चीज दें तो क्या चलो ना हमारे साथ अबीश अबीश जूबीश अबीश अबीश रिजू रिजू पीजेदी अपनी अमी को भूल गया जब तुम चली गई तो कई दिनों तक होता रहा मगर अब यह समझता है कि इसकी नानी इसकी मा है बच्चे कोक से जादा गोत पहचानते हैं यह कैसी सजा है चो आप और अबबा मुझे दे रहे वो कैसे हैं मुझे याद करते हैं नहीं उनके लिए तो तुम खुदा नहीं करें मर्स चुकी हो उन्हें बगार बता है यहां आना पड़ा दिल्ली में अन्वरी की बीमारी का बहाना बनाना पड़ा मेरी खाते रहा पापा से जूट बोली तुम्हारी खाते जब ये रिष्टा मंजूर कर लिया तो पर जूट कया चीज है मैं मेरी अपनी बच्ची हो ये तो नहीं बोल सकती ना रिजू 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 शेहर देखेगा यह देखो रिजू यह देखो रिजू हाँ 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 रिजू तो माप्नी अमीक कपि मावकर सको हाँ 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 ईस आपने एमूट ज कैना तरियास मसूत तर्माइब है अब भूकिंगे जी सब आप फारम बरीय सब आप आप साइ्टर बाली जी सर अप एर्याज मसूच साब है येस जनलिस्ट जी गुट मौनिंग गुट मौनिग अपने हमें पले कहर गर गडियो तो हम भी थोड़ी अपनी तब तैयारी कर ले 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 टे तब आप कैसा रूम फसंद करेंगे बसंति महल में एक रूम मेले तो क्यों नहीं क्यों आप वहां अमारे खास महमान है आपका लगेज एक ठीश क्यो च inertia मत्रुदास कि अज़ाब कर दो रिका समान के चलो आप मेर साइटे साथ तो quartzapur तो पहली बार पता रमे इखका जी कैसा लगा काफी शांदर जगे हैं अभी तो कुछ भी नहीं है सर आई ये ये हमारे हिसाइनेस राजा विजेंदर सिंग जी जब ये जंदा थे तब देखा होता सर अब तो भारत सरकार की महरवानी से सारे राजा महराजाओं ने अपने ठिकानों को होठन में बदल दिया है वो बेचारें भी क्या करें गरीबी में इतने बड़े हाथी को पाले भी कैसे थैंक यू आई ये होकुम अपना «गरिया ये हमारे हिजाओं के छोटे बाई यह राजह बैठे वह यह बार में अकेले बैठे हो तो आप इन के पास याके मद बैठ जाएबगा वरना बाद ने आप पस्ताएंगे और ये है अमरे ही जानिस अ कर और यह लिजे रिया आप यह है आपका बसंति मेल यह देखिए हमारे हिजायनेस ने 1942 में जब ट्रॉफी जीती थी स्पोर्ट्स का बहुत शौक था उन्हें यह देखिए आप राजा विजैंदर सिंग को जानते थे जानता था अजिम उनका ADC था उनका खास आदमी यहां छोटी राणी की कोई तस्वीर नहीं दिखाए देती उनके बारे में आपको किस ने बताया एक टूरिस्ट गाइड कह रहा था कुछ यहां उनका जिकर भी मत कीजिएगा मामूली सी फिल्म एक्टरस थी उसके चक्कर में पढ़के हमारे हजाइनस पर लोग सिधार गे माफ किजीगा वो कोई शडीफ ओरत नहीं थी किसी राजगर आने से नहीं थी इसलिए गाने वाली थी सेर माने वहां मबै मे किसी सेट को फास रखा था और बेटी न यहां हमारे हिजाएनिस को फसा लिया उसी के वज़े से राजपूर्थ मरियादा का मढिया मेट हो गया वैसे मूचे खांदान की बात ही कुछ और होती है क्या आप छोटी रानी के खांदान को जानते थे जी अच्छी तरह ऐसे जानता था अब छोड़िये ना इस किस्से से हमारा और आपका क्या लेना देना लेकिन देखिये आप अपने अख़वार में उनका जिकर भी मत कीजेगा राजमाता साहबा के साथ मेरी अपॉइन्मेंट है आप उने कह दीजिये मैं आगया हूँ पील कमफटबल आपको स्पेशल परमिशन दी है है इस वे प्लीज़ प्लीज़ चीदरो आईए बैठी शटल तो कुछ कुछ मिलती है मगर इस किसम की कपड़े पहना क्या ज़रूरी है आज के लिए फैशन होगा क्यों आपका सफर तो ठीक था जी ठीक था बाई रोड दिली से आया हूँ आने में काफी समय लगा हाँ भई आजकल यहां के सडके खराब हो गई है सडके क्या सबी कुछ बिगड़ गया है आपके माँ को गुजरे पूरी अठाई साल हो गए बहुत दिनों बाद उनकी आद आई जी आपको लिखा था मैंने कि हाँ कुछ पुराने आलबम ढुणडवा के रखे है मैंने इन में हमारी और एम की बहुत सी तश्वीर है आपको पता है हम उने एम कहते थे और वो हमें मैंडी देती जी जानता हूँ आपके बारे में बहुत कुछ पढ़ा है उनकी डाइरी में हमारे बारे में कुछ बुरा तो नहीं लिखा जी नहीं अगर ऐसा होता तो आपसे मिलने नहीं आता यहां आक्सिडन के बाद पहले बार उनका नाम लिया है आपने अम्मी को माफ नहीं किया ना उस वक्त हमने उन्हें बहुत कोसा था क्योंकि हमें यकीन था कि उन्होंने ही हमारा सुहाग लूटा है उस जखम को भरने में पच्चीस साल लगें यहां तो हर कोई उन्हें दोशी ठहराता है कोई नाम तक नहीं लेना चाहता उनका राजा विजेंदर सिंग उनका खयाल रखते थे ना पागल थे उनके लिए आपको बुरा नहीं लगा एम ने भी हमसे यही सबाल किया था इंप आप आप हुआ आप हम हुआ हुआ मैं दी दी अब सीरिस्ली ने केल रही है हम ठग गए, चली एक दस मिनट का ब्रेक लेते हैं इतनी चल दिहार मान गई? कम ओन, हम आपके जैसा खेल कहां खेल सकते हैं क्यों नहीं, बस थोड़ी सी प्राक्टिस चाहिए चली उठाई राकेट, कम ओन, लेट्स प्ले, कम ओन हम खेल की बात नहीं कर रहे हैं पर मैं तो खेल के ही बात कर रही हूँ जिन्दगी बैड मिनिन का खेल नहीं है दीदी, क्या आप मुझसे जलती हैं? मैं आपकी जगह होती, तो आपकी आखें नोच लेती? नहीं, हम आपसे नहीं जलते मगर आप जो हैं, उसका हम क्या करें? मैं क्या हूँ? आप एक आजाद पंची हैं, जिसे हर कोई अपने काबू में करना चाहता है मगर आपको बानने इतना असान नहीं ओ मैं गॉड दीदी, I can't believe it You're jealous of me पता है, मैं आपसे कितनी जलती हूँ? आप और विक्टर में एक अजीब सा अपना पन है मैं ही आजनबी हूँ प्रेम के दो ही रूप होते हैं किसी को अपना कर लेना या किसी का हो जाना आपने उन्हें अपना बना लिया है और हम उनकी हो चुके हैं आप दोनों की उम्र में फर्क है फिर भी हाँ, हम उम्र में बड़े हैं सारे फैसले हमारी माता पिता ने हमारी पैदा होने से पहले कर लिए थे मेरी पहली शादी भी तो इसी तरह मेरे बाप ने की थी आपके मियाँ आपको छोड़के चेले गैं आपको बुरा नहीं लगा? शायद वो मुझे सच्चे दिल से नहीं चाते थे इसलिए उनकी जाने का दुख भी इतना नहीं हुआ और महराज वो तो आपको बहुत चाते हैं और आप? आपको क्या लगता है? बहुत चाते हैं आप प्रेम की आग दोनों तरफ लगी हो तो जलती रहती है वरना पुझ जाती है मैं साब को जिन्दा रखूंगी आखिर तक खमागणी हुकुम आपको अंदर महल में बुलवा रहे हैं मारणी सा गंगोर पुजा की तयारी हो चुकी है जाकर कहूं मा अदे गंटे में आते हैं जी आप अपने लाल पोशाग पनकर हमारे साच लेगा लाल क्यों? सुहाग का रंग है आपको अपना सुहाग प्यारा नहीं मारी गुमर जैनकराली एमा मारी गुमर जैनकराली एमा गुमर रम बामे जाशा नजरी गुमर रम बामे जाशा हतीला हट छानों सबड़िला हट छानों सबबर मोने मूजन दो गनगोर बाजीला माने के लड़ो गनगोर आटीला हट छानों सबड़िला हट छानों सबबर मोने मूजन दो गनगोर बाजीला माने के लड़ो गनगोर हरी हरी दूब बागा सूलाइं हरी हरी दूब बागा सूलाइं बागा सूलाइं बोलत कर्मो हाटिला हट छानों साबर मने उजन दो खनगोर आपको यहां की प्रथा का पालन करना चाहिए था है, क्यों बेकार नाच में शरीख हो गए, वो भी बाहरवालियों के साथ, और फिर इस तरह रूट कर वहां से चली आई मैं इन पाबंदियों से तंग आ चुकी हूँ, यह नहीं करना वो नहीं करना, I'm sick and tired of it all, आज से जो मेरी जी में आएगा मैं वही करूंगी आप जानती हैं आप क्या कह रही है, अपनी गल्ती कबूल करने में क्या हार्च है, मुझे यहां कैद होकर नहीं रहना आपको यह सब बरदाश्ट करने की आदर डालनी होगी, हमारी जिन्दगी की दो पहलू है, एक अधिकार का, दूसरा कर्तव्य का, एक की बिना दूसरा मुम्किन नहीं आप कर्तव्य का पालन करती रहिए, मैं नहीं कर सकती अधिक वालनी जाताना, जाताना थेक अधिकार के चाहीं धर्यदी, है प्राडिंग नहीं चन्दूँ बड़े गोश्च लग रहे हैं रात को अच्छी नीद आई होगी आपने तो हमेशा अच्छी नीद आती हैं महबबत हमसे करते हैं और राते बहां गुजारते हैं जुबी मैंडी को हम नजर अंदास तो नहीं कर सकते ना और क्या मैं तुम्हारी अपनी नहीं हूँ बिल्कुल मैं और उजैसे क्यों बनूँ मेरे भी कोई अपनी पैचार है गंगोर की रस्म में मेरे साथ अच्छूजा सबर्तों क्यों किया गया जुबी राजमहल के रस्मों का अपना कुछ रख रखाव होता है हम सब को उसका पारण करना होता है ऐसी चोटी बाते दिल पे क्यों लेते हो यह चोटी बात नहीं जुबी असल मैं यहां कोई भी मुझी कबूलने को तयार नहीं उपर से यह बेहुदा रस्में जुबी यह रिवायत है हमाय तहजीब का हिस्सा है जैसे उंगलिया और नाखोन होते एक भाग मर चुका होता है पर भाग ही तो जिन्दा है मैंनी बहुत दुखी है तुम्हें इनसे इस तरह से रूट के नहीं आ जाना चाहिए था तुम जा कर मना लो हमारे लिए जाओगी हमारे खाथे तुम्हारे खाथे जी चाता है तुम्हें इस गोठी में बंद करके कभी यहां से जाने नहीं दूँ तुम्हें यह जगह बहुत पसंद है चलो आज से इस घरूंदे के मालिक तुम्हारे जब भी हमें अखेले पंड के जरूरत होगी तो यहां आ जाएगे जर्ब मैं और तुम्हाराज माराज कभाब में हडडी बनने के लिए माफी चाहता हूं मगर यहां महबबते हो रही हैं और वहां बेचारे खदरधारी नेतागंड दो घंटे से आपके इंतजार में धूप सेक रहे हैं क्या गजब कर रहे हैं दादा जरा उन्हें भी संभालिये आपके आदर नी यह माता प्रसाद जी थो आप जानते हैं कितनी जल्दी बुरा मान जाते हैं अब यह आते हैं क्या जाना जरूरी है आओ दै जाकर अपने भावी का दिल बहलाईए शायद आपके छिछोरे जोग सुनकरम का मूठ ठीक हो जाए चोटे रानी साम् यह आंसू जिने दिखाने थे बुजा चुके हैं अब आप यह बंपा बन कर सकती हैं जरा मुस्कुराइए सामने देवर जी खड़े हैं सेचीज प्लीज अट्स नाइस अट्स नाइस अट्स वेली नाइस नाँ होल दे यह वीन बात बरसा चट गई और सूरज निकलाया मगर यह गालों पे आंसुआं के निशान अच्छे नहीं लगते इजाजत हो तो इन्हें अपने ओटों से साफ कर दें आप पीकर आये हैं आखों की मदुशाला नजरों की चलकते जाम नशा तो आना ही है ओ शुट आप यह कॉलर ठीक से बैठानी है और काच पी टेड़े हैं एहसी कारीकरी नहीं चलेगी आप नया कपड़ लेकर दूसरा बनवा दीजीगा हो कुम चलिए मास्टर जी आप सब कुछ इतनी अच्छी तरह से कैसे संभाल लेती हैं मगर आपको तो नहीं संभाल पाई होना है इम सॉरी मैंडी दीदी उस दिन गंगौर के वर चोड़े जो हो गया उसे भूल जाईए इस खांदान के जो लोग है समझ में नहीं आता है उनके साथ क्या सुलूक करे किसी खास व्यक्ति क्यों रिशारा है हाँ राजा उदेचंद्र सेंग कुछ कहा उन्होंने कभी तो लगता है कि वो मजाग कर रहे है और कभी शक होता है कि कि मामला कुछ और है आप उन्हें गलत समझने का मौका ही न दीजी वो अपने आप पीछे हड़ जाएंगे अगर विक्टर को पता चल गया तो आपने बताएंगी तो कैसे पता चलेगा वैसे भी दोनों भायू में दनाव है अगर आप कुछ कहेंगी तो जल्ती पतेल का काम करेगा कभी कभी चुप रहना ही सबसे बड़िया उपाय होता है आज फिर से देर कर दिया आपने क्या करों डाले हालात ही कुछ ऐसे पंडित नहरू उनके लोग हमें दबाने के पूरी कोशिश कर ले इसका मतलब नहरू आपके लिए हमसे ज्यादा इंपोर्टन्ट है इस वक तो नहीं है पिट्टा अगर कोई मुझसे फ्लर्ट करने की कोशिश करे तो आप क्या करेंगे गोली से उड़ा दम का अपने भाई को भी कौन उदे है तुम इसकी बात को सिर्यस्ली लेती हो उड़ ऐसे तुमा दिल बहला रहा होगा अज कर मूल अटका है जो फिरती हो तुम अच्छा यानि आपको भी इसका अशास है हम उतने अंदे है नहीं जोई जेतना तुम हमें समस्ती हो हमें मालूम है कि काई दिल सभाई ठंकी बाचित नहीं हो भाई ना हम तो फिर आप उदे से बात करेंगे तुम्हारा वहम है जो भी ऐसा कुछ नहीं है हम अपने भाई को नहीं जानते हैं हम अच्छा करते हैं को काम जल्दी पूरा करके सिधा यहां आ जाएंगे तुम्हारे पास सच मश डियर डायरी मैं इतनी खुश हूँ इतनी खुश हूँ कि जिन्दगी में कभी इतना सुख नहीं मिला इस चोटी सी शिकार कोठी में मैं विक्टर के आने का इंतिजार करती हूँ कमरों में फूल सजाती हूँ, अपने हाथों से खाना बनाती हूँ वो रोज दिन का खाना यहां खाते हैं ठीक एक बजे आते हैं और देर तक रुखते हैं खमागणी, छोटे रानी सा हुकम खमागणी नाइस, वेरी नाइस लगता है महल छोड़कर आपने यहीं पिदेरा जमालिया है यू लाइक इट? विक्टर ने ही कोठी मेरे नाम कर दी है अब यह मेरी छोटी सी जननत है क्या हम गुनहगारों को यह जननत नसीब होगी? बिलकुल नहीं अब जाएए यहां से, विक्टर को अच्छा नहीं लगेगा, वा आते होंगे वाइए यह जो रिलाक्स? वह अब ही नहीं आने माले वो तो हमारे प्रीय माता करसाजी से चोच लड़ा रहे होंगे मगर वो हमेशा एक बजे आते नहीं आये तो क्या हुआ? हम जो हैं, क्योनह मुकी का फाइदा उठाया जाए? यह बहुत ही बेहुदा मजाग है हम मजाग कब कर रहे हैं हमारे दिल में जो आप के लिए है जुबैदा आप नहीं जानती अच्छा, यह बात सुबह से कितनी लग्यों को के चुके हैं माली की बीवी, साइस की बीवी, पुजारी की बीवी और अब भाई के बीवी बात को मजाग में तुड़ाइए आप भी हमे जाती हैं, हम जानते हैं अब चाहिए यह से राजा साहम, अभी इसी वक्त तुम समझती हो कि विक्टर तुम पे बहुत मरता है बहुत महबबद करता है तुम से क्यों? किषए तुम कुछ नही है तुम वडिए तरकीबर कर देगी एक कीन्ती हुश्तु वस्तु व वस्तु व स्ड़्यम्स के प। महबद तुम से हमकरते हैं भाई जो खुशी तुमें उदाए चंदर संग दे सकता है, दुनिया में कोई विक्टर नहीं दे सकता है. विक्टर! गुद आफ्टनू। गुद आफ्टनून दादा. विक्टर! मुझी तु लगा था अज आप नहीं हाएंगे. अरे तुम तु परिशान हो रही है, हमने आने में देर क्या करती है, तुम भी हत करती हैं सुभी. दादा, क्या ये सच है कि ये कोठी आपने इस औरत के नाम कर दी है? उदैसे इस बत्तमेजी का क्या मतलब? मिनाक्षी देवी कोई औरत नहीं, आपकी भावी लगती है. हमारी भावी तो महलों में आपका इंतजार कर रही है, महराज. और ये जायदाद हमारे पुर्खों की है. इसे बिना किसी राय मश्वरे आप एरों गेरों को दान नहीं कर सकते. उदे ये बातें फिर कभी हो सकती है? मैं तो आपको सावधान करने आया हूँ. शहर भर में उच्छाला जा रहा है कि आप अपनी माशुका के इश्क में इतने ज्यादा अंधे हो गए हैं कि आपको और कुछ सूजता ही नहीं. अपनी चोचले बाजियों से पुरसत नहीं है आपको. वरना आपको भी मालूम पड़ जाता कि माता प्रसाद किसान सभा के साथ गटबंधन जोडने में लगा हुआ है. वकवास बंद कीजिए, हम अभी अभी बात करके आ रहे हैं उनसे. अरे ये उसकी दोगली चाल है, आपको क्या मालूम है? तो आप यहाँ इसलिए आये थे? हमें ये सब बताने के लिए? ये इसलिए नहीं आये थे. पूछी इंसे. आपके आने से पहले क्या-क्या बख रहे थे? पूछी इंसे? हमें और कुछ नहीं सुन्दा. अधैसिंग, आप जाए यहाँ से. जस्लीव. लीव. आप ने इतनी देर क्यों लगा दी? हम चुनाओ भियां के जुगाड में लगे हुए थे. कैसे चुनाओ? तुम्हारा इन सब बातों से क्या सरोकार है? तुम्हारा काम है सदा हसीन बने रहना? और हमारा दिल बहलाना? इससे रोल दर आया है? क्या आपके लिए मेरी इतनी ह क्या है? क्या है? क्या है? क्या है? क्या है? आप तो किताब पैसे नजरे नहीं अटा रहे हैं? बैने आपको देखा नहीं साथ है तुम्हारी यह क्या आपने तो कुछ भी खाना नहीं खाया लगता है यहां का खाना आपको बज़न नहीं आया नहीं ऐसी कोई बात नहीं अच्छा बताइए राजमाता के साथ आपकी मुलाकात सफल रही जी है काफी मटीरल मिला उन से इसे बुड मतलब यह कि आपको जो आपने मुझे प्रामिस किया है कि आप मेरा फोटोग्राफ अखबार में जरूर चापेंगे एंड यह फुल्फिल यार प्रामिस करूंगा लेकिन मुझे आपसे भी कुछ इंफरमेशन चाहिए कहिए मरजर के फॉरण बात जब आपकी रियासत इंडियन यूनियन में शामिल हुई तो राजा विजैंदर सिंग जी को कैसा लगा मरजर इस मरजर का तो आप नाम ही मत लीजिए हमारी बरबादी का सामान था यह मरजर हमारे हेज हैनेस की गद्धिश हिन गई और उनमें और एक मामूली किसार में कोई फार्क ही नहीं रहा हाँ नए भारत में सामंतवाद कहां तक चलता नए युग का चलन देखकर हमारे महराज चुनाओ लड़ने को भी तैयार हो गए लेकिन दूसरे रजवाडे के लोग ऐसे आसानी से हार मानने को तैयार नहीं थे हमारे महराज को यूनियन सरकार के खिलाफ साज़िश में फसाने की पूरी कोशिश की गई सब कुछ बहुत ही तरकीब के साथ किया गया जंगल के बीचों बीच शिकार और मुझरे कायजन किया गया और उसकी आड में सभी राजा महराजाओं ने मिल करके पूरी प्लैनिंग की देखो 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 देख रही है सारी दूहिया देखो सही या छोड़ो सब्सक्राइब करेंगे तो आप ते क्या फैसला किया एव जेंदर सिंग क्या आप राजपूतों की मान मर्यादा बचाने में हमारी मदद करेंगे गुस्ताखे माफ करें महराज मगर हमें आपसे तफाक नहीं है हम मुठी बर रजवारे भारत सरकार का विरोध नहीं कर सकते आप जानते हैं जब हमने यूनियन सरकार को याद दिलाया कि सरदार पटेल ने ये वादा किया था कि यदि हम ऐसा चाहें तो हमें स्वाधिन्ता के अधिकार भी दिये जा सकते हैं तब तो हमें देश्त्रोही करार दिया गया और आब हमाएं गद्दी से वंचित करने के लिए शड्यंत्र किये जा रहे हैं और अपने बचाव के लिए कुछ भी नहीं करेंगे कायर बनकर चुप बैठे रहेंगे नहीं हमें चुप नहीं रहना चाहिए लेकिन जो आप लोग सोच रहे हैं उसमा गद्दारी की बू है किसके विरोध में गद्दारी कि अपने अपने ठिकानों पर हमारा अधिकार अवईद है दो हजार साल से हमारा वंच राज गद्दी पर बिराजमान है किस बूते पर भारस सरकार हमें देश त्रोही करार सकती है हाज हम हिंदोस्तान की सारी जंग जू जातियों को इकठा करके भारस सरकार के अन्याय के खिलाफ एक भारी महाज खड़ा कर सकते हैं महाराज ये मनसुबा चलने वाला नहीं क्यों नहीं? हमें बड़े बारसूख जरिये से पता चला है कि अंग्रेज हमारे महासंग को मानता देने के लिए तयार है महाराज हमारे रियासत की प्रजा एक और विवाजन को कभी स्विकार नहीं करने वाले अगर इस मुल्क की भलाई चाहते हैं तुम्हारे पास एक ही उपाय है हम अपनी अलग पाटी खड़ी करके चुनाओ लड़े शमा करें महाराज मगर यह उपाय नहीं यह तो कायरता है आप चाहते हैं कि इलेक्शन के पचड़े में पढ़कर हम दिल्ली को अपने रहे सहे हक भी छीन लेने का बहाना दे दें हम ऐसा हरगिस नहीं होने लेंगे हम और हमारी रियासत के प्रजा किसी भी साजिश में भाग नहीं लेगी हमारी प्रजा दिल्ली के टोपी वालों का नहीं दादा हमारा राज चाहती है तो फिर चुनाओ में वो ज़रूर हमें ही वोट देगी और भगवान न करें अगर हार गए तो तो क्या होगा क्यों व्यर्थ में जलील होना चाहते हैं महराज हमें अपनी प्रजा पर पूरा विश्वास है अगर हम एक पत्थर को भी उमिद्वार बना कर खाड़ा कर दें तो हमारी प्रजा उस पत्थर को ही विजयी बनाएगी पेल्या मैं थारा महराज हाँ अब मैं थारोश साथी हो आज भी थाका दुख थाका दरद सारा का सारा महरा मैं आपने बताओं कि दिल्ली सरकार धमकी दी है कि अगर मैं थारोश निधी बनके थारे हक के वास्ते आवाज उठाई तो वह मारा प्रवी पर्स बंद कर देगी मारी संपत्ती जब्द कर लेगी इसलिए आश्य जी दिनलो मेरा प्रवी पज़ुर्ण कर लो मेरी संपत्ती मेरी संपत्ती तो मेरी प्रजा अनके दिलों में मेरा प्यार है अब मरा टंब अब अब दर अंप आपने बेहना सुप दो शब्द काई महरी बेहना से महरी एक ही बिनती है कि चुनाओ के दिन घर में नहीं बैठना ने अपने घरवाले को बैठने देना अपने राजा को वोट देना अगर आप इने विजय करोगे तो ये आपके आवाज को दिल्ली तक पहुचा सकते हैं इसका मभख्ष इलेक्षन ने सब को चौपट कर दिया मैं कितने अकेली पड़ गई हूँ यहाँ अब मेरा कोई नहीं विक्टर ने सच कहा है कि मेरा काम था बस उनका दिल बहलाना जब किसी का सहरा चाहिए तो वो मैंडी को ही खोचते हैं मगर मैंडी ने भी मेरे साथ ठीक नहीं किया मैं तो शब्नम थी हतेली पर तीरी गुम हो गई वो सितारा थी सो तेरे पहरन पर सच गई कैसा है मैंने खुद बनाया है रिजू का बद्देकार भीजवा दिया काश मैं खुच जाके दे सकती उसे मिलने को बहुत दिल चाता है दो साल हो गया उसे देखे तो चली क्यों ने जाती मुझे अलग करने की तरकीबे सूज रही है क्या आप चाहते हैं कि मैं चली जाओ ऐसा हमने कब कहा पर बात यह है कि हम दोनों या नहीं होंगे तो तुम अकेली हो जाओगे आप दोनों मजे छोड़कर कहां जा रहे है चुनाओ के सिलसले में हम और मैंडी महिने भर के लिए बाहर रहेंगे ओ मुझ सी क्यों नहीं कहा मैं भी चलूँगी तो हो सकता है कि वोट गड़ जाएंगे अच्छा तो अब मैं आपके लिए बोज बन गई हूं मुझे कुबूलने से शर्म आती है आपको कही लोगों को यह नहीं पता जल जाए कि आपकी छोटी रानी एक मुसल्मान खांदान से है तुम्हें हो क्या गया है सुपी इसमें हिंदू मुसल्मान का सवाल नहीं है राजनीती मैं विरोधी के हाथ में अपने पत्ते नहीं देने चाहिए तो आपने पत्ता हूं जो आप खेल चुके हूं इसलिए साथ नहीं ली जाना चाहते है हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं आपको बात दर असल यह समझाने से क्या होगा चाह मैं असरी बात नहीं जानती अब आप मुझसे प्यार नहीं करते हैं ओप चुके हो इस खिलोने से मैं गूंगी गुड्या हूं ना जिसे कूरे में फेका जा सकते हैं साफ साफ क्यों नहीं के थे क्यापके तिर भाड चुकाए मुझसे जुबी मरी बास तुम जुबी यह क्या बागल पड़ है इसे बाकुत नहीं मर बास समय नहीं छोड़ू मुझे जुबी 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 आप आप जाउकताश को कि आपनेन दिनफार यहां अचाओं को मुझें जुड़ोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो कर दो बढ़ाई हो महराज बढ़ाई हो विजई होने की बढ़ाई हो दादा खुश रहिए प्रणाम भावी साम हाँ तो कितनी सीटें जीते हैं हम जिन 45 सीटों पर हमने उमिद्वार खड़े किये थे उन में से 40 सीटें हमने जीती माता प्रसाद जी ने आखरी समय तक लटकाया रखा वरना सारी सीटों पर अपनी लोग खड़े कर देते और सरकार हमारी होती माता प्रसाद जी को मजबूरान हमाई साथ गठबंदन करना ही होगा रफी साहब ने कॉंग्रेस हाई कमान से बात करने के लिए हमें दिल्ली बुलाया है आपकी भावी भी हमाई साथ दिल्ली जाएगे सच को अर कितने दिल जुट्टला मैं खाव से कब तक ये दिल बहरा मैं दिल बता दो ही कब अब जाएगे एर रुमली जाएगे जाएगे जाली जुवेदा, तुम्हा क्या कर रही हो? मैं आपके साथ दिल्ली आ रहे हूँ जुवेदा, हम दिन रात वहां मीटिंगों आ भसे रहेंगे तुम वहां क्या करोगे? चलो बचों को लेके घर जाओ तो क्या हुआ? मैं फिर भी आउँगी? मैं आपके बिना नहीं रहूँगे, नहीं रहूँगे, डाई रहूँगाई जुवेदा, जुवेदा, प्लीज बिएव यॉसल्फ जुवेदा, इस प्लेन में सिर्फ दो जैने बैठ सकते हैं मैं अंडी हमारे साथ आ रही है मैं अंडी दीदी, इस पर में जाओंगे, आप नहीं जुवेदा, प्लीज जुवेदा, ऐसा मत करो तुम हुआरी मुश्किले क्यों बढ़ा देगे? आप कुछ में कहिए, मैं तो चलूगी चलिए, लेट्सको आप कुछ में तो चलूगी खेले कुर आप बटीर चि खो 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 इन days सुगए को गोड़ीर ताइल गडदी खновर बट्सकित पुत आप वो दो झाल मुझे लाजा उदेचनर सिंह कहते हैं तो बताईये जनाब, आपका हमारी तरफ आना कैसे हुआ? मैं एक जनलिस्ट हूँ, एक स्टोरी की तलाश में हैं तब तो अच्छी अच्छी बातें लिखना आप, हमारे होटेल, हमारे खांधान और हमारे बारे में? जी जरूर, एक पॉइंट है जो आप क्लियर कर सकते हैं राजा विजैंदर सिंह और उनकी जूनियर रानी एक रहस्य में हाजसे में मर गए थे, इस अट्रू? कोई रहसी नहीं था सहाब, प्लेन उनके कंट्रोल से बाहर हुआ और गिर कर ग्रैश हो गया, और वो अकेले थे, प्लेन में उनके साथ और कोई रही था उसका मतलब कि उनके साथ उनकी छोटी रानी नहीं ती, जो दिली जारी थी चोटी रानी, there was no चोटी रानी, हमारे स्वर्ग्वेसी भाई साहब विजेंदर सिंग जी की बस एक ही रानी है, राजमाता मंदिरा देवी, हाँ, रखेल सरी की एक दो ओरतें और थी, बगर उनके बारे में कुछ याद नहीं, हमें कुछ याद नहीं, अच्छा, हम चलते हैं आरानी हमें आई मेरे से नहीं कुछ उसकशा ताथा हैं जुछ थाया आर्ओखांच में अधिए छिए जुछ तो को अगमी, इस प्रमट, जे वार हम आए रानी है? तेंसो असी तेंसो असी तो रिया सहाब मैंने आप से कहा था ना या प्राजय सहाब से सावधान रहिएगा यह लीजिए यह राजमाता ने खास आपके लिए भिजवाया है और आपको अल्ड़ बेस्ट बेस्ट अब जरनी कहा है फिरा यह रिया सहाब मुझे बहुत होशी होगी गुट बाए थैंक यू अपने हाथों से फिसलती हुई जननत मैं यह जानती हूँ कि कुछ भी सदा कायम नहीं रहता मगर फिर भी विक्टर को कभी बदलने नहीं दूँगी वो बदल गए तो कैसे बरदाश कर पाऊंगी शायद हम सिर्फ मर के ही खुश रह सकते हैं अब के हम बिछडे तो शायद कभी ख्वाबों में मिले जिस तरह सूखे हुए भूल किताबों में मिले जिस तरह सूखे हुए जिस तरह सूखे हुए जिस तरह सूखे हुए पंजारन लड़की नानी मैं यह नी समझ पाया अम्मी आखिर चाहती क्या थी उन्होंने प्लेन जान बूज के तो नहीं न गिरा दिया अल्ला ना करे रिजू मेरी जुबैदा ऐसी नहीं थी कि अपनी जान ले ले उसे पता था कि यह गुना है यह तो राजा के दुश्मनों की जाज़िश थी बेटा अखबारों में भी यही चपा था मैं तो ने हमेशा ऐसे याद रखूँगा जैसे वो एक परियों की शहजादी थी बस हाँ वो परियों की शहजादी ही थी रिल जुरू करवां हाँ स्टार्ट करो हुआ मैं अलबली घुमू अकली कोई पहली हूँ मैं किनी हुगन में तैले कुशन थी शर्ण तभी हूं में तभी कुशना शाम और सवेरे थारंग मेरे नभी नहीं जानू आपि मुझा कर दो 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 दें वारी स कर दो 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 bandwidth un CD स कर दो दो साम और शो गए हो गए है दिल के अफसारी कोई दो आता फिर से कभी इनको जगाने कोई दो आता फिर से कभी इनको जगाने सो गए है खो गए है दिल के अफसारी सो गए है खो गए है दिल के अफसारी कोई दो आता फिर से कभी इनको जगाने कोई दो आता फिर से कभी इनको जगाने कोई दो आता फिर से कभी इनको जगाने कोई कभी इनको जगाने